नमस्कार दोस्तों, आइए सुनते हैं मालती जोशी द्वारा लिखी हुई कहानी शोभा यात्रा का अंतिम भाग। इसके प्रथम और द्वितीय भाग को आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर सुन सकते हैं। कहानी में अब तक आपने सुना कि वंदना की शादी एक राजनीतिक घराने में हो जाती है, लेकिन राजनीतिक सत्ता छीनते ही वो लोग कंगाल हो जाते हैं। कहानी में आगे क्या होता है, आइए सुनते हैं। दो एक बार साले बहनोई में अच्छी खासी झड़प भी हो गई। बहुत दिनों से मन में पल रही नफरत उभरकर एकदम सतह पर आ गई। दीदी के संवेदनशील मस्तिष्क ने उस संकेत को समझने में गलती नहीं की। एक शुभ दिन वे बिना किसी चीख पुकार के अपने पति और बच्चों को लेकर गाँव लौट गईं। मुझे दुख तो यह हुआ कि माँ जी ने झूठ मूठ भी उन्हें रोकने या मनाने का प्रयास नहीं किया। बड़ी दीदी के सामने बिछ बिछ गई थीं, पर छोटी दीदी के प्रस्थान के समय इतनी तटस्थ हो गई थीं कि देखकर आश्चर्य होता था। सुनीत ने कभी बताया था कि दीदी का ब्याह एक एग्रीमेंट था, अनुबंध था। दीदी का गाँव चाचा जी के चुनाव क्षेत्र का सबसे बड़ा गाँव था। जीजा जी का परिवार गाँव का सबसे संपन्न परिवार था। पास पड़ोस के गाँव में भी उन लोगों की धाक थी, प्रतिष्ठा थी। उस क्षेत्र में जीतने के लिए इन लोगों का समर्थन बहुत आवश्यक था। चाचा जी के अनुरोध पर उन लोगों ने सहयोग और समर्थन देना तो स्वीकार कर लिया, पर बदले में अपने मिर्गी के मरीज पुत्र के लिए दीदी की मांग भर दी। कुशल रणनीतिज्ञ थे चाचा जी। दोस्ती पर संबंधों की मोहर लगाने के लिए उन्होंने भी यह रिश्ता मंजूर कर लिया। आने वाले हर चुनाव में उनकी जीत सुनिश्चित हो गई। दीदी कुछ दिनों तक तो ससुराल में बनी रही, पर वहाँ उन्हें बड़ी उपेक्षा झेलनी पड़ी। पति अस्वस्थ तो थे ही, आलसी और अकर्मण्य भी थे। उनके प्रति सबका जो भी दृष्टिकोण रहा हो वह बाहर पता नहीं चलता था, पर अंतःपुर में बड़ी खुसुर पुसुर होती थी। संयुक्त परिवारों में हमेशा यही होता है, संबंधों में दरार हो तब भी ऊपरी सतह वैसी ही चिकनी सपाट बनी रहती है, लेकिन भीतर ही भीतर खाई बढ़ती रहती है। जिसे यह भुगतना पड़ता है वही इस दर्द को जानता है। उस घुटन को दीदी बहुत दिनों तक झेल नहीं सकी और पढ़ाई का बहाना बनाकर पति के साथ अपने घर लौट आई। ससुराल से उनका रिश्ता केवल गमी और खुशी में जाने भर का रहा। उतने में रिश्ते के बल पर वे यहाँ भी सिर ऊँचा किए बिना रहीं। एक बार उपेक्षा का, अवमानना का कड़वा घूंट पीने के कारण वे संभल गई थीं, इसलिए माँ के घर भी चौकन्नी बनी रही। जीजाजी को उन्होंने कभी अपमान नहीं होने दिया। उनकी सेवा का सारा भार स्वयं उठाकर उन्होंने कभी किसी को तुनकने या भुनभुनाने का अवसर नहीं दिया।
दीदी को बहुत जल्दी ही यह एहसास हो गया कि सारे अनुबंध चाचा जी की मृत्यु के साथ ही समाप्त हो गए हैं। एक बार जान लेने पर उन्होंने एक क्षण का भी विलंब नहीं किया और ससुराल लौट गईं। उनके जाते ही घर और भी सूना हो गया। लगा जैसे घर की सारी रौनक अन्नू और रिम्मी के दम से ही थी। मुझसे तो दोनों बहुत ही हिले हुए थे। सुनीत के बाद घर में वही दोनों मेरे सबसे ज़्यादा अपने थे। दीदी का भी घर में एक सहारा सा था। जीजा जी की परिचर्या से जितना समय बचता, वे सब पर स्नेह लुटाया करती थीं। उनके रहते कभी उनके महत्व को, ममत्व को जान नहीं पाई। पर उनके जाने के बाद लगा कि स्नेह का आनंद का एक खजाना सा वे अपने साथ ले गई हैं। दीदी गई और उनके प्रधान कार्य क्षेत्र पर अनचाही मेरा अधिकार हो गया। दीदी की तरह मेरा यह उत्तरदायित्व ऐच्छिक नहीं था, उतना निर्द्वंद भी नहीं। घर की बहू थी मैं। उनके किए को सब लोग सिर माथे लेते थे, सराहते थे। मेरा किया सिर्फ़ कर्तव्य की श्रेणी में आता था। दीदी सचमुच भाग्यवान थी। उनके समय में घर में संपन्नता थी, प्रचुरता थी। अभाव तो खैर अब भी ऐसा खास नहीं था। घर में अनाज का भंडार था। सुबह शाम भैंसें लगती थीं। मौसम की शाक सब्ज़ी बगीचे से आ जाती थी। फिर भी कुछ चीज़ें होती हैं जिनके लिए बाज़ार दौड़ना पड़ता है। उसकी व्यवस्था कैसे हो समझ में नहीं आता था। बचपन से तो यही देखा था कि बाबूजी हर महीने एक निश्चित रकम माँ के हाथ में पकड़ा देते थे। भैया लोग कमाने लगे तो उन्होंने भी इसी नियम का पालन किया। पैसे देकर वे लोग चिंता मुक्त हो जाते थे। फिर माँ अपनी समझबूझ और सुविधा के अनुसार घर चलाया करती थीं। उसी के साथ साथ दान, पुण्य, तीज, त्योहार लेन देन चलता रहता। बड़े खर्च सब बाबूजी के जिम्मे थे। यह बरसों से एक सुनिश्चित व्यवस्था थी। यहाँ व्यवस्था नाम की चीज़ ही नदारत थी। घर की मालिकिन माँ जी थी, पर वे अक्सर घर से बाहर रहती। वे जितनी देर घर में रहती, गहन चिंता में डूबी रहती। उनसे कभी कुछ कहने की हिम्मत ही न पड़ी। सुनीत सामने होती तो उसे मध्यस्थ बनाकर मैं घर खर्च के लिए कुछ पैसे मांग लेती। पैसे तो मिल जाते, पर क्यों? किस लिए? जैसे हज़ारों प्रश्नों की झड़ी लग जाती। पिछली बार के पैसे इतनी जल्दी कैसे उठ गए? इस पर बाकायदा ऑडिट ऑब्जेक्शन आता। पूछने का ढंग इतना बेबाक और धारदार होता कि मैं अपराध बोध से भर उठती। घर में एक अदद पतिदेव भी थे जो इन दिनों अक्सर घर पर ही रहते, पर कभी उनके आगे हाथ फैलाने का मन नहीं हुआ। एक गांठ सी मन में पड़ गई थी। बस एक देह धर्म की मजबूरी थी जिसे हम लोग निभा रहे थे, बल्कि मैं तो उसे सजा की तरह भुगत रही थी। मेरे पास कुछ थोड़े से रुपए थे, राखी के, मुँह दिखाई के। घर से चलते समय अक्सर बाबूजी भी कुछ न कुछ पकड़ा ही देते थे। मेरी वह छोटी सी पूंजी बक्से में सुरक्षित रखी रहती थी, पर अब बदलते समय के साथ मेरे पर्स का मुँह धीरे धीरे खुलने लगा था। कई बार ऐसी व्यवस्था आ जाती कि मुझे ही व्यवस्था करनी पड़ती। तब वह छोटी सी रकम भी मेरे लिए एक संबल बन जाती। उसी के बल पर कई बार मेरा स्वाभिमान सुरक्षित रह सका था।
उस दिन भी मैं एकदम आश्वस्त होकर ही ऊपर गई थी। नीचे कहारिन बैठी थी अपनी बिटिया और नाती के साथ। पहलौटी के बेटे को लेकर बिटिया अरसे बाद पीहर आई थी। मुझे देखने का चाव था, इसलिए माँ के साथ कोठी पर चली आई थी। दुबली पतली सांवली सी बड़ी प्यारी सी लड़की थी वह। इतनी मासूम कि विश्वास ही नहीं हो रहा था कि ये उस गुल गोथने बच्चे की माँ है। भाभी भाभी कहकर लिपटी जा रही थी। एकदम सुनीत जैसी लगी मुझे। वे लोग चलने को हुई तो मुझे चिंता हुई। मेरा मन तो अपनी इस मुँह बोली ननद को एक साड़ी देने का हो रहा था। माँ के यहाँ यही सब देखा था। नौकरानी भी पहली बार बच्चे को लेकर आती तो माँ कपड़े से, नारियल से, गुड़ और चावल से उसकी गोद भरती, रुपए देती सो अलग। इस घर का क्या रिवाज है मुझे पता नहीं था। नया कुछ कहने का साहस नहीं था। माँ जी और सुनीत दोनों ही घर पर नहीं थी। मैंने सोचा लड़की तो अभी रहेगी, उसके लिए बाद में भी सोचा जा सकता है, पर बच्चा तो पहली बार आया है, उसे खाली हाथ कैसे भेज दूँ? उन्हें रुकने के लिए कहकर मैं ऊपर आई। जल्दी से ताला खोलकर पर्स निकाला, चैन खींचकर अंदर हाथ डाला तो धक से रह गई। अंदर एक मुड़ा तोड़ा दो का नोट और कुछ सिक्के पड़े थे बस। दोनों हाथों से कस कसकर पर्स पकड़े हुए मैं कितनी देर पत्थर सी खड़ी रह गई। कोई कारू का खजाना तो नहीं था मेरे पास, एक छोटी सी पूंजी थी जिसमें खुले हाथों खर्च कर रही थी, कहाँ तक साथ देती। बाहर के कमरे में करकर स्वर में रेडियो बज रहा था। ये आराम कुर्सी में धसे उसका आनंद ले रहे थे। बहुत कोफ्त हुई मुझे। यहाँ मैं तिल तिल कर घर के लिए खट रही हूँ और ये आदमी मजे से बैठा सिगरेट फूंक रहा है, संगीत सुन रहा है। तैश में आकर मैंने रेडियो बंद किया और कहा, एक दस का नोट दीजिएगा जरा। वे शायद इस व्यवधान से बहुत खुश नहीं हुए, कसैले स्वर में बोले, क्यों, ऐसी क्या जरूरत आ पड़ी? कौशल्या काकी अपने नाती को लेकर आई हैं, उसे देना है। कहारिन के नाती को दस रुपए दोगी तुम? बड़ी धन्ना सेठ हो। इसमें धन्ना सेठ होने की क्या बात है? यह तो व्यवहार है, सभी के यहाँ होता है। होता होगा, हमारे यहाँ नहीं होता। अपने बाप के घर से लेकर आई थी जो यहाँ रुपए लुटा रही हो। मैं दंग रह गई। क्या किसी शरीफ घर में इस तरह की भाषा बोली जाती है? क्या हम झुग्गी झोंपड़ी वालों से भी बदतर हो गए हैं? आवेश में आकर मैंने उसी लहजे में कहा, बाप के यहाँ से तो तीस हजार लेकर आई थी, पर कभी बीस पैसे भी मुझे देखने को नहीं मिले। और उत्तर की प्रतीक्षा किए बिना नीचे चली आई मैं। दो का नोट बच्चे के हाथ में पकड़ाते हुए मन भारी हो आया था। क्या होते हैं आजकल दो रुपए? एक नारियल भी तो नहीं आता उतने में। दस बारह दिन तक ये मुझसे खिंचे खिंचे रहे। मैंने भी मनाने की कोई कोशिश नहीं की। इस व्यक्ति से अपना कोई संबंध है, यह याद करना भी मेरे लिए कष्टकारक था। फिर एक दिन दोपहर में ये अनायास ही मेरे पास आकर बैठ गए।
बड़े सहज भाव से मेरे हाथ की किताब लेकर इन्होंने परे रख दी और बोले, कहिए, आजकल आपकी अपनी ननद रानी के साथ कैसी छन रही है? खूब छन रही है, क्यों? मैंने अचरज से पूछा। ये फ़ोटो दिखानी थी। मैंने फ़ोटो देखी, मन प्रसन्न हो गया। सुनीत के लिए ऐसे ही सुदर्शन वर की मैंने कामना की थी। अच्छा भी लगा, मेरी न सही, इन्हें अपनी बहन की तो चिंता है। कम से कम याद तो है कि चाचा जी के बाद यह उत्तरदायित्व अब हमें ही निभाना है। सुनीत भी तो देर तक उस मनमोहिनी छवि को निहारती रही। अब देखती ही रहोगी या कुछ कहोगी भी? मैंने कोचा। अब कहने को क्या है? अरे वाह, एकदम गूँगे का गुड़ हो गया। पर मेरी इस चुटकी को अनसुना करते हुए उसने संजीदगी से कहा, इसका मतलब है भैया चुनाव लड़कर ही रहेंगे। क्या बकवास है? मैंने खींचकर कहा, हर बात में राजनीति, इससे परे क्या तुम लोग कुछ सोच ही नहीं सकते? यह बकवास नहीं है भाभी, हकीकत है। अगले महीने उपचुनाव हो रहे हैं। उसके लिए भैया बहुत हाथ पैर मार रहे हैं। पर अब तक टिकट के बारे में कोई समझौता नहीं हो सका है। चाचा जी की सीट प्रतिष्ठा वाली सीट थी। पार्टी उसे किसी कीमत पर खोना नहीं चाहती। होगा, लेकिन चुनाव का तुमसे क्या संबंध है? मुझसे न सही, इन श्रीमान से तो है। इन्हें टिकट मिलना लगभग तय हो चुका है। इसीलिए मेरा चारा डालकर इन्हें फुसलाया जा रहा है। सुनकर सन्न रह गई मैं। पूछा, जानती हो इन्हें? बहुत अच्छी तरह। भैया के पुराने प्रतिद्वंदी हैं। चार साल तक कॉलेज में दोनों की खूब ठनी रही। तुम्हारे भैया चार साल कॉलेज में पढ़ चुके हैं। पढ़ने लिखने का मैं नहीं जानती, पर चार साल तक कॉलेज ज़रूर गए हैं। दो दो साल आर्ट्स और साइंस दोनों के गलियारे में घूम घाम कर चले आए। और ये महाशय एमएससी एलएलबी हैं। एमएससी में तो गोल्ड मेडलिस्ट रह चुके हैं। इस समय बार रूम और राजनीति के उभरते सितारे हैं। अगर निर्दलीय भी खड़े हो जाएँ तो भैया उनसे जीत नहीं सकते। लेकिन सुनीत, अभी तो तुमने बताया कि वे कॉलेज में तुम्हारे भैया के कट्टर प्रतिद्वंदी रह चुके हैं। अब तुम्हारे लिए ये उन्हीं की चौखट पर जाएँगे, उनके पैर पूजने। यह बात तो गले नहीं उतरती। उतरेगी भी नहीं, क्योंकि यह राजनीति है और राजनीति आपकी समझ से परे है। राजनीति का पहला पाठ है अपने विरोधियों को गले लगाओ। क्यों? इससे अहंकार का नाश होता है और आत्मा शुद्ध हो जाती है। संन्यासी को सबसे पहले किस बात की दीक्षा दी जाती है, जानती हैं? भिक्षावृत्ति की। इससे उदरपूर्ति तो खैर होती ही है, पर सबसे बड़ी बात यह है कि इससे अहम भाव जलकर खाक हो जाता है। राजनीति भी तो एक तरह से राज संन्यास ही है। इसलिए इसका घोष वाक्य है, अपने प्रतिद्वंदी की ओर दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, उसे गले लगाओ। इससे भी काम न बने तो पैर पकड़ लो। एक बार स्वार्थ सिद्ध हो जाने पर फिर भले ही अंगूठा दिखा दो।
बस कीजिए पंडित जी महाराज अपना प्रवचन, हमें नहीं सीखनी है आपकी राजनीति। हम तो इतना जानते हैं कि आपके भैया ने आपके लिए जो बर चुना है वह लाखों में एक है। ऐसे सर्वगुण संपन्न लड़के आजकल मिलते कहाँ हैं? हाँ सो तो है। उसने सपाट स्वर में कहा, फिर आलथी पालथी मारकर प्रार्थना की मुद्रा में बैठ गई और गाने लगी। महादेव अवगुण भवन, विघ्न सकल गुण धाम, जेहि कर मनुरम जाहि सन, तेहि तेहि सन काम। बोल सियावर रामचंद्र की जय। अरे वाह रे मेरी गौरा पार्वती, मैंने उसकी बलैया लेते हुए कहा, हमें हवा भी न लगने दी। वह फ़ोटो अब एकदम अप्रासंगिक लग उठा था। बहुत डर रही थी मैं कि ये पूछेंगे तो क्या उत्तर दूँगी। पर ये इतने व्यस्त थे कि कुछ कहने सुनने का समय ही न मिला। फ़ोटो भी मेरे पास ही रखा रह गया था। मैंने जानबूझकर लौटाया नहीं। अच्छा ही था जो प्रसंग अपने आप दब गया था। मैंने दोबारा उठाने की चेष्टा नहीं की। घर में उन दिनों गहमा गहमी थी, पंडितों की, ज्योतिषियों की बैठक लगी रहती थी। कुंडलियाँ परखी जा रही थीं, मुहूर्त निकाले जा रहे थे। माँ बेटे दोनों दिन भर हाथ बांधे सेवा में तत्पर खड़े रहते। मेरा भी सारा दिन नीचे रसोई में ही बीतता। किसी के लिए दूध गर्म हो रहा है तो किसी की चाय बन रही है। कोई फलाहार करेगा तो कोई किसी को नाश्ता देगा। अमुक के लिए अलौना खाना बनेगा। अमुक जी बैंगन की सब्ज़ी नहीं खाएँगे। ऊपर से आदेश आते रहते, उन्हें पूरा करते करते मैं हाँफ उठती। मेरी समझ से तो ये सारी चुनाव के पूर्व की तैयारी थी। फिर अचानक मुझे उन लोगों की बातचीत में फलदान, वरिच्छा, मिथुन लग्न जैसे पारिभाषिक शब्द भी सुनाई देने लगे। मेरा माथा ठनका। उस दिन बाज़ार से बड़े बड़े थाल आए थे तो गोविंदी ने ही मुझे बताया कि उन्नीस तारीख को बरिच्छा चढ़ रही है। उन दिनों इनके दर्शन दुर्लभ हो रहे थे, फिर भी किसी तरह इन्हें अकेले में घेर कर मैंने पूछ ही लिया। सुनीत की शादी तय हो गई है? हाँ मुझे बताया भी नहीं। क्यों? तुमसे पूछ कर ही तय करनी थी क्या? नहीं, लेकिन घर की बात मुझे नौकर चाकरों से पता चले यह भी तो ठीक नहीं है। मेरी खैर कोई बात नहीं है, पर सुनीत से तो पूछ लिया होता। हमें तो उतनी अकल नहीं आई, अब तुम पूछ लेना। उनके स्वर में व्यंग था, उपहास था, फिर भी मैं भागी भागी सुनीत के कमरे में गई। देवी जी मज़े से किसी पत्रिका से कोटेशन उतारने में मगन थी। उसे आदत थी कि जहाँ कोई अच्छा सा वाक्य या कविता की पंक्ति या शेर देखती, झट कॉपी में उतार लेती। ऐसी ऐसी चार कॉपियाँ भर ली थी उसने। उसकी तल्लीनता देखते ही बनती थी। मैंने सोचा, कितनी कुशाग्र बुद्धि वाली है यह लड़की। हर बात की तह तक पहुंचकर दम लेती है। फिर एकदम ख्याल आया, जो बात मैंने नौकरों चाकरों की बातचीत से जान ली, उसकी भनक क्या इसके कानों तक न पहुँची होगी? यह तो बेरोक टोक घर भर में घूमती रहती है। इससे कौन सी बात छिपी रह सकती है?
टोह लेने के लिए मैंने पुकारा, बधाई हो गौरा पार्वती जी। किस बात की? उसने लिखना जारी रखते हुए पूछा। आपकी शादी के बाजे बजने वाले हैं ना? हम्म ये तो पुरानी बात हुई। मैंने सोचा कुछ नई खबर होगी। मैं देखती रह गई, क्या है इस लड़की के मन में? उस दिन मैंने पूछा था, हमें बताओगी नहीं? कौन है तुम्हारे भोलेनाथ? तब बड़ी अदा से बोली थी, तुम्हें न बताएँगे सखी तो किसे बताएँगे? तुम ही तो हमें इस कारागार से मुक्ति दिलाओगी। और अब कितने निर्लिप्त भाव से कह रही है हम्म यह तो पुरानी बात हुई। बैठो ना भाभी। ना बाबा, बैठने की फुर्सत यहाँ किसे है? मैं तो बस बधाई देने चली आई थी। अभी अभी खबर मिली तो मैंने सोचा, लगे हाथ या शुभ कार्य भी निपटा दूँ। नाराज़ हो? कौन, मैं? अरे नहीं, नाराज़ बाराज क्यों होने लगी? बस थोड़ा सा दुख हो रहा है, सो भी तुम्हारे भोलेनाथ के लिए और मेरे लिए। सिर्फ़ हंस दी मैं, कहा कुछ नहीं। भाभी, तुमने इतिहास पढ़ा है? हाँ, बीए में विषय था मेरा। तो तुमने यह भी ज़रूर पढ़ा होगा कि पुराने राजा लोग लड़ाइयाँ तो खुद लड़ते थे, पर जब संधि करने की नौबत आती तो अपनी कन्याओं को संधि पत्र का मसौदा बना लेते थे। हम लोग भी तो किसी राजकन्या से कम नहीं हैं। जब उन लोगों जैसा ऐश्वर्य भोगा है तो अभिशाप भी भुगतना होगा। मैं चुप। जानती हो भाभी, अम्मा इस चुनाव में अपना सब कुछ दांव पर लगा रही हैं। तुम्हें भी तो लगा रही हैं। मेरे हिस्से का त्याग मुझे भी करना ही था। कुछ कर्ज होते हैं भाभी जो चुकाने ही पड़ते हैं। जैसे छोटी दीदी ने चुकाया था। हाँ, जैसे छोटी दीदी ने चुकाया था, जैसे बड़ी दीदी ने चुकाया था। मात्र चौदह वर्ष की थी बड़ी दीदी और अट्ठाईस साल के दूल्हे से ब्याह दी गई थी, सिर्फ़ इसलिए कि उनके ससुर तब वहाँ के कलेक्टर थे। कभी कोई ऊंच नीच हो जाए तो सरकारी अमले में अपना भी कोई आदमी हो, इसी उद्देश्य से यह रिश्ता तय हुआ था। छोटी दीदी ने तो अपने भाग्य के लेखे को सिर झुकाकर स्वीकार कर लिया। बड़ी दीदी उसका प्रतिशोध सबसे लेती फिरती हैं। तुम्हारी लाइन ऑफ़ एक्शन क्या होगी? ये मैं कैसे बता दूँ? वक्त ही बताएगा। उसे वक्त के आगे यूँ घुटने टेकते देखकर मन जाने कैसा हो आया। मैंने अपने आप को समझाया भी कि वंदना जी, इसमें इतना दुख या आश्चर्य करने जैसा क्या है? यह कोई अनहोनी तो नहीं हो रही। सभी हिंदुस्तानी लड़कियाँ इस तरह के समझौते करती हैं, तुमने भी तो किया है। इतने घिनौने मिथ्या आरोपों के बावजूद तुम तन मन धन से पति की सेवा में जुटी हुई हो कि नहीं?
परंतु फिर भी मन को संतोष नहीं हुआ। मेरी बात दूसरी थी। मुझमें और आम भारतीय लड़कियों में कोई अंतर न था, पर सुनीत को मैं सबसे अलग समझती थी। लगता था उसमें एक स्पार्क है, चिंगारी है। वह एक तरह से मेरे व्यक्तित्व की पूरक थी। जो साहस, जो दिलेरी मुझमें नहीं थी, वह उसमें कूट कूट कर भरी हुई थी। जो बात मैं सोचकर रह जाती थी, वह धड़ल्ले से कह डालती थी। जो बात मैं सोच भी नहीं सकती, वह कर गुजरती थी। इसीलिए वह मुझे बहुत अपनी सी लगती थी। जब उसके व्यक्तित्व को आलोकित करने वाला यह वलय हट गया तो वह दीदी लोगों की मलिका की एक कड़ी भर रह गई। उसे सुनीता जी कहकर पुकारने की इच्छा होने लगी। अपने चेर परिचित सुनीत के बिना घर एकदम खाली खाली सा लग उठा। कितनी अकेली पड़ गई थी मैं। और एक दिन शुभ मुहूर्त में इन्होंने नामांकन पत्र दाखिल कर दिया। उसके दूसरे ही दिन धूमधाम से सुनीत की सगाई संपन्न हो गई। चाचा जी की मृत्यु के बाद घर में एक ठहराव सा आ गया था। वह एकदम चहल पहल से भर उठा। अपने अनोखे मृत्यु पत्र के कारण चाचा जी पिछले दिनों सबके कोप भाजन बने हुए थे। ये तो कभी कभी ऐसा बाहर तबाही बक देते थे कि सुनते भी संकोच होता था। पर अब उनकी एक बड़ी सी तस्वीर बड़े हॉल में लग गई थी। रोज उस पर ताजे फूलों का हार चढ़ाया जाता। सुबह शाम अगरबत्ती जलाई जाती। उस दिन कलेक्ट्रेट जाते समय इन्होंने पहले वहाँ मत्था टेका, माँ जी को बाद में प्रणाम किया। इनकी हर बात में अब पूजनीय चाचा जी का उल्लेख ज़रूर होता। उनका नाम लेते हुए ये श्रद्धा से ऐसे भर उठते कि बस। वैसे भी इनकी भाषा अब बहुत सौम्य हो गई थी। बात बात में गाली निकालने की आदत तो पुरानी थी, वह आसानी से छूटने वाली नहीं थी। किंतु इसके अतिरिक्त जो कुछ कहते वह शालीन होता था। इनकी बदली हुई भाषा शैली का रहस्य भी मैं जान गई थी। राजशेखर अब नित्य प्रति ही घर पर आने लगे थे। बहुत ही शिष्ट, सुसंस्कृत, हंसमुख युवक थे। बात करने का ढंग ऐसा कि सुनने वाला प्रभावित हुए बिना नहीं रहता। एक दो बार उन्हें मंच से भी सुनने का अवसर मिला। वाणी के धनी थे। सरस्वती जैसे उनकी जिभ्या पर नाचती थी। उनकी तुलना में इनका भाषण उबाऊ ही लगता। ये अधिक बोलते भी नहीं थे, पर कुल मिलाकर दोनों का प्रभाव अच्छा पड़ता। दो विरोधी खेमों को एक मंच पर देखकर जनता भी प्रभावित होती। सुनीत ने ठीक कहा था, यह आदमी निर्दलीय भी खड़ा होता तो इनके लिए टक्कर भारी पड़ जाती। राजशेखर जब तक घर पर रहते उत्सुक आँखों से टोह लेते रहते। बेचारे को हर बार निराश होना पड़ता। सुनीत कभी सामने नहीं आती। शर्मीली दुल्हन की तरह कमरे में ही बैठी रहती। पुराना रिश्ता यदि कायम होता तो मैं इसी बात को लेकर खूब चुटकी लेती। उन लोगों के मिलने मिलाने की खुद व्यवस्था करती, पर अब उत्साह ही नहीं रह गया था और फिर समय ही कहाँ रह गया था। चुनाव मैंने अब तक सुना भर था।
इतने पास होकर पहली बार देखा, सुबह से घर पर मेला लगा रहता। पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग डेरा डाले हुए थे। कहाँ तो मुझसे नौकरों तक से पर्दा करवाया जाता था, कहाँ अब हर कोई ऐरा गहरा भाभी भाभी कहकर रसोई में घुसा चला आता था। जिनकी शक्ल देखने से घृणा होती थी, उनके लिए थाली सजाकर देनी होती थी। हंस हंस कर खिलाना पड़ता था। श्रीमान जी की सख्त ताकीद थी कि कोई नाराज़ न होने पाए। यही तो उनकी सेना के सिपाही थे। मोर्चे की दारोमदार इन्हीं लोगों पर थी। ये सुबह से अपनी फौज लेकर निकल जाते तो रात गए लौटते। देर हो जाती तो गाँव में ही टिक जाते, तब माँ जी चिंता के मारे रात भर जागती रह जाती। ये जब भी लौटते पसीने से लथपथ, धूल से सने होते, पर चेहरे पर एक संतोष होता, आत्मगौरव का भाव होता। मुझे भी उनका वह धूल धुसरित थका मांदा रूप भाने लगा था। सोचती हूँ, शायद हर स्त्री को पति का यह श्रम सिंचित रूप ही सबसे ज़्यादा लुभाता है। उन क्षणों में वह केवल पत्नी नहीं रहती, माँ बन जाती है। मन में छिपी इस माँ की आँखों से जब उन्हें देखती तो सोचती, हाय, कितना खट रहे हैं। ये इतना परिश्रम कर सकते हैं, कभी सोचा भी न था। चाचा जी शायद इस बात को जानते थे, अक्सर कहते, यह लड़का किसी काम का नहीं है, इससे बस चुनाव लड़वा लो। तब उनकी बात निराशा की थी, नाराज़गी की परिचायक होती थी। बेचारे सब करके हार गए थे। उन्होंने इनके लिए बरसों पहले एक छोटी सी दाल मिल डाल दी थी, फिर सीमेंट का परमिट दिलवाकर देख लिया। पिछले साल तो गैस की एजेंसी भी खुलवा दी थी, पर इनका मन कहीं नहीं लगा। उन्हीं दुकानों पर चाचा जी के भक्तगण बैठकर माला माल हो गए। छोटी दीदी फिर लौट आई थी। इस बार पूरे आत्मसम्मान के साथ सारी परंपराएँ ताक पर रखकर माँ जी खुद उनके गाँव गई थी। बेटे को समधी जी के चरणों में डालकर बोली, लाला तो चले गए, अब आप ही घर के बड़े हैं, आप ही को सब देखना है। पर अब दीदी रसोई की तरफ़ झांकती भी नहीं थी। सारी व्यवस्था अपने आप जो हो रही थी। मिसरानी मौसी थी, गोविंदी थी, फिर भी काम संभाले नहीं संभलता था। दिन भर चाय, दिन भर नाश्ता, दूसरे भी दौर चलते थे, पर उनसे मुझे कोई सरोकार न था। बहू का इन दिनों बड़ा सहारा रहा, वह चौबीसों घंटे मेरे साथ बनी रहती। पहली बार मैंने अनुभव किया कि चाचा जी कितने दूरदर्शी थे। उन्होंने बहू को एहसानों से इतना लाद दिया था कि बिना मोल की दासी होकर रह गई थी। चुनाव में गड़े मुर्दे उखाड़ने का खूब प्रयास किया गया। दरबारी की हत्या को फिर से उछाला गया। राम सजीवन कक्का की मृत्यु का रहस्य जानने के लिए लोगों ने बहू की खूब घेराबंदी की, पर उसने किसी को हाथ नहीं रखने दिया। बूढ़ी थी, अनपढ़ थी, पर व्यवहार कुशल थी। जानती थी यह चुनावी हमदर्दी है, कल को ये लोग बात भी नहीं पूछेंगे। फिर वो अपनी लगी लगाई क्यों छोड़े? पति की मृत्यु को उसने कर्मों का फल कहकर स्वीकार कर लिया।
मंत्रिमंडल के लिए यह जिला जैसे एकदम तीर्थ स्थल बन गया था। इतने लोग तो चाचा जी की मृत्यु पर भी नहीं आए थे, जितने श्रद्धांजलि देने अब पहुँचने लगे। बहाना तो सरकारी टूर का होता था, पर उसके मर्म को सब समझते थे, इसलिए सरकारी अमला भी कुछ कुछ प्रभावित कुछ कुछ आतंकित हो चला था। जो भी मंत्री ज़िले के सदर मुकाम पर थे, उनकी चाय या एक समय का खाना घर पर अवश्य होता। मंत्री महोदय अपने पूरे लाभ जमे के साथ आते, घर भर से उनका परिचय करवाया जाता और वे हमें कृतार्थ करते हुए खा पीकर चले जाते। सबसे खुशी की बात तो यह हुई कि मुख्यमंत्री स्वयं आशीर्वाद देने के लिए पधारे। वे मुश्किल से दस मिनट रुके होंगे, पर व्यवस्था ऐसी थी, मानो सुनीत की बारात ही आ रही हो। पूरा लॉन शामियाने से ढक गया था। उस दिन रात को सभी लोग थककर चूर हो गए थे। मैं माँ जी के सिर में तेल डाल रही थी कि आंधी की तरह कमरे में घुस आए। अम्मा, कुछ पैसे दो तो। अरे, अभी सुबह तो दिए थे। कितने दिए थे? सिर्फ़ तीन हज़ार। उससे क्या होता है? हज़ार रुपए का तो पेट्रोल फूक गया। फिर इतने लोगों का खाना पीना, शामियाने की तो अभी बाकी है। हिसाब बाद में लेना अभी मेरे पास समय नहीं है। प्रेस से पोस्टर्स उठाना है, गाड़ी तैयार खड़ी है। रात को ही रवाना कर दूँगा। माँ जी उठी, कमर से चाबी निकालकर अलमारी खोली और नोटों की एक गड्डी इनके हाथ में पकड़ाते हुए बोली, पूरे दो हज़ार हैं, गिन लेना। और हिसाब मुझे दिखाने की ज़रूरत नहीं है, अपनी बहुरिया को दिखाया करो। इन्हें पता तो चले कि बीस हज़ार इस घर में कै दिन चलते हैं। शर्म से, अपमान से लाल हो आई मैं। माँ जी की बात का मैंने बुरा नहीं माना। हिंदुस्तानी सास के लिहाज से यह उलाना बहुत ही सौम्य थी। पर मेरी कही बात ये इस तरह माँ जी तक पहुँचा देंगे, यह नहीं सोचा था। क्या पति पत्नी के बीच कुछ भी अंतरंग नहीं रहेगा इस घर में? हे ईश्वर, कितना बांधती हूँ मैं मन को, कितने जतन से श्री चरणों में लगाने का यत्न करती हूँ, पर एक क्षण में सब मिट्टी हो जाता है। कई दिनों से सुबह शाम ठाकुर जी के आगे हाथ जोड़कर इनकी विजय की कामना करती थी मैं, पर लगता है प्रार्थना के वे मंत्र मन में कभी फूटेंगे ही नहीं। उनकी जीत मेरी प्रार्थना की मोहताज नहीं थी। पता नहीं कितनों की शुभकामनाएँ उनके साथ थीं। माँ जी ने उनके लिए जाने कितने देवता पूज रखे थे। बहनों ने मनौतियाँ मानी थीं। बाबूजी बतला रहे थे कि माँ ने भी संकट मोचन पर सवा मन लड्डुओं का प्रसाद बोला था। बाबूजी चुनाव के दो चार दिन पहले से आ गए थे। साथ में कार्यकर्ताओं के रूप में रिश्ते के भाई भतीजों को भी ले आए थे। मतगणना वाले दिन घर में अजीब सन्नाटा था। सारे पुरुष कलेक्ट्रेट में डेरा डाले हुए थे। माँ जी सुबह से बिना खाए पिए ठाकुर जी के कमरे में बंद हो गई थीं। बहनें फ़ोन से कान लगाए बैठी थीं। नौकर चाकर अटकलबाजी में व्यस्त थे। फुसफुसाहट वातावरण को और बोझिल बना रही थी। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ। परिणाम को लेकर मेरे मन में कोई विशेष उत्सुकता नहीं थी कि तनाव, आशंका और दुश्चिंताओं से भरा यह माहौल अब समाप्त हो जाएगा।
चुनाव क्या था? एक लंबा चौड़ा नाटक था। सुखांत होगा या दुखांत, बस यही जानना शेष था। उस दिन वोट डालने गई थी, पूरे हाथ भर का बैलेट पेपर था, चौदह उम्मीदवार थे। नाई, धोबी, काछी, कहार, सबका प्रतिनिधित्व। रिश्ते के एक देवर बता रहे थे कि इनमें से कईयों के पास तो जमानत तक के पैसे नहीं थे, यहीं से व्यवस्था हुई है। बैठने का क्रम तो अंतिम दिन तक चलता रहा, हर एक की अपनी कीमत थी। ये सारी बातें मन को कहीं गहरे कुरेदती थीं, इसलिए मैं उस क्षण की प्रतीक्षा में थी जब यह सारी आपाधापी समाप्त हो जाएगी, हम सामान्य जीवन जी सकेंगे। अपने कमरे में निरुद्देश्य सी बैठी थी मैं कि स्कूटर की आवाज़ आई। खिड़की से झाँक कर देखा, राजशेखर थे। मैं उठी और एक सांस में सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आ गई और तब मुझे भान हुआ कि उदासीनता का मेरा यह खोल कितना नकली था। बधाई हो भाभी जी, मिठाई खिलाइए। उन्होंने आते ही आवाज़ बुलंद की। क्या रिज़ल्ट निकल गया? बस निकला ही समझिए। साठ प्रतिशत वोटों की गिनती समाप्त हो चुकी है। ट्रेंड तो उसी से पता चल जाता है। दुश्मन तो कब से मैदान छोड़कर भाग खड़े हुए हैं। चार बजे तक डिक्लेयर हो जाना चाहिए। मैं तो भागा भागा इसलिए आया हूँ कि यह खुशखबरी सबसे पहले सुनाने का सम्मान मुझे मिले। सचमुच बहुत कृतज्ञ हूँ मैं। तब तक सारा घर वहाँ इकट्ठा हो गया था। माँ जी भी पूजा से उठाई थी। मेरी बात का सिरा पकड़कर बोली, बहू ने ठीक ही कहा है, मुन्ना जीता है तो तुम्हारे दम से, उसके अकेले के बस का नहीं था। अम्मा, हम तो इस अखाड़े के पुराने खिलाड़ी हैं, उन्होंने हाथ जोड़कर कहा। कॉलेज के जमाने में आमने सामने खड़े होते थे, इस बार साथ साथ खड़े हैं बस। ज़िंदगी भर ऐसे ही साथ निभाना बेटा। माँ जी ने अश्रु विगलित कंठ से कहा, फिर अपनी हीरे जड़ी अंगूठी उतार कर भाभी जामाता की हथेली पर रखते हुए बोली, ये मेरा नेग है बेटा, मना मत करना। इसे कहते हैं हौसला अफजाई। आपकी बहू रानी ने तो एक धन्यवाद देकर टरका दिया था। अब आपके रहते मैं इनाम देते अच्छी लगूँगी। मैंने नम्र स्वर में निवेदन किया तो वे एकदम पलटी और आँखें तरेर कर बोली, कम से कम उसका मुँह तो मीठा करा सकती थी। मैं सक पकाकर भीतर भागी। सुबह ठाकुर जी के भोग के लिए ढेर सी मिठाई आई थी। उसी को प्लेट में सजा रही थी कि छोटी दीदी दौड़ी आई। बोली, वंदना, यह सब तो मैं कर लूँगी, तुम जल्दी से जाकर श्रृंगार कर लो, भैया बस आने ही वाले हैं। श्रृंगार किस लिए करूँगी? आरती उतारनी है। तो क्या आरती नहीं उतारोगी? पहला चुनाव जीत कर आ रहा है मेरा वीर, उसका स्वागत नहीं करोगी? उसके बाद जुलूस में भी तो जाना है। जुलूस में? हाँ, विजय जुलूस में। सुनीत पीछे पीछे आ पहुँची थी, मुँह बनाकर बोली, अम्मा भी कभी कभी कमाल कर देती हैं। बताओ, यह कोई रामलीला की सवारी है कि जुगल जोड़ी विराज रही है, रथ चला रहा है, और हम तुम क्या करेंगे दीदी? चमर बुलाएँगे?
ये हमसे क्यों कह रही हो? अम्मा से जाकर कहो ना। उनके सामने तो मुँह नहीं खिलता, दीदी बोली। मुँह तो खूब खुलता है, पर अम्मा आज इतनी खुश हैं कि उनका मूड खराब करने की इच्छा नहीं हुई। चलिए भाभी जी, हाई कमान का हुक्म है, आपको तैयार किया जाए। यानी कि एकदम शोभा यात्रा ही निकलेगी हमारी। बिल्कुल, इसमें कोई शक है? सुनीत कमरे में आते ही मैंने कहा, इस घर के रीति रिवाज समझना बहुत कठिन है। कहाँ तो तुम लोग इतने दकियानुसी हो कि शादी में जयमाल तक नहीं होने दी। इतने अरमान से सहेलियों ने श्रृंगार किया था दो दो फोटोग्राफर्स बुलवाए गए थे और अब शहर में जुलूस निकाला जा रहा है। तुम समझती नहीं हो भाभी, तब तुम किसी की बहू थी, आज एक युवा नेता की विधायक की पत्नी हो, कल को शायद मंत्री की पत्नी बनोगी। तुम्हें तो अब जनता के बीच रहना होगा। मंत्री की पत्नी? सुनीत, सपने देखना तो कोई तुम लोगों से सीखे। हम लोग सिर्फ़ सपने देखते ही नहीं हैं भाभी, उन्हें पूरा करने का हौसला भी रखते हैं। अम्मा की गोद देखो, कितनी सही बैठी है। उसने मेरे बाल सुलझाते हुए कहा, अम्मा खूब समझती थी कि चाचा जी की मृत्यु का घाव जब तक हरा है, तभी तक उसे भुनाना होगा। जनता की संवेदनाएँ भोथरी पड़ने से पहले ही आवाज़ उठानी होगी। उनका अनुमान कितना सही निकला। हाँ यह भी एक गणित ही है। नौ सिखियों के बस की बात नहीं है, मैंने कहा। मेरे स्वर की निर्लिप्तता से वह कुछ चौंकी। अपना कंगी वाला हाथ रोककर उसने पूछा, भैया के जीतने से तुम खुश नहीं हो भाभी? खुश क्यों नहीं हो? हाँ तुम लोगों की तरह रोमांचित, पुलकित, उच्छ्वसित वगैरह नहीं हूँ, वह मेरा स्वभाव ही नहीं। स्वभाव की बात नहीं है भाभी, दरअसल तुम्हें एहसास ही नहीं है कि भैया की जीत इस घर के लिए क्या है। तुमने कभी सालों तक अनिर्बंध सत्ता का सुख नहीं भोगा, तुम नहीं जानती कि इसका नशा क्या होता है, इसकी कैसी आदत पड़ जाती है। और जब वह सत्ता एकाएक छिन जाती है, उस सार्वभौम साम्राज्य का एकाएक अवसान हो जाता है तो मनुष्य पर कटे पक्षी सा निरीह, असहाय और पंगु हो जाता है। जिसने इस यंत्रणा को झेला है, वही जानता है। उसके स्वर का गीलापन मुझे छू गया, पलटकर देखा, उसकी आँखों से अविरल धार बह रही थी। सुनीत, अब क्यों रो रही है पगली? आज तो हंसने का दिन है। मैंने उसकी ठोड़ी छूकर कहा तो वह एकदम मुझसे लिपट गई और भर भराकर रो पड़ी। मैं मूक विस्मित उसके सिर पर, गालों पर हाथ फेरती रही। जी भर रोने के बाद वह कुछ प्रकृतिस्थ हुई। शांत स्वर में बोली, तुम्हें तैयार करने का तो बहाना था भाभी, दरअसल तुमसे मिले बिना जाने का मन नहीं हो रहा था, इसलिए चली आई। लेकिन जा कहाँ रही हो? वहीं जहाँ सब लड़कियाँ जाती हैं, अपनी ससुराल। ऐसे क्यों देख रही हो? अपने घर नहीं जाऊँगी क्या? हमेशा यहीं पड़ी रहूँगी। शब्द जैसे मेरे मुँह में जम गए थे। दो बार तो इस घर के लिए दाव लगा चुकी हूँ। अब थोड़ा सा मुझे अपने लिए भी जी लेने दो। बेचारे भोलेनाथ कब तक सब्र करेंगे? मैं चुप। क्यों बहुत आश्चर्य हो रहा है?
नहीं सुनीत, बहुत दुख हो रहा है। तुमने मेरा इतना भी विश्वास न किया। विश्वास न होता तो आज भी न कहती। इतने दिनों तक इसलिए भुलावे में रखा कि कोई पूछ भी ले तो तुम कुछ बता न सको। झूठ बोलना सबके बस की बात नहीं है भाभी। तुम बोलने की कह रही हो? मैं तो झूठ जी रही हूँ सुनीत, और कितनी खूबसूरती से जी रही हूँ, तुम देख ही रही हो। यही तो तुम्हारे संस्कार हैं भाभी। इन्हीं के लिए तो चाचा जी तुम्हें इस घर में लाए थे। भैया को सन्मार्ग पर लाने के लिए यह अंतिम कोशिश थी। युवा नेता के जय जयकार से आकाश को गुंजाता हुआ जुलूस मंथर गति से आगे बढ़ रहा था। सबसे आगे वर्दीधारी बैंड था, उसके पीछे जय घोष करते हुए इनके सिपाही थे। उनके पीछे भांगड़ा नाचता हुआ कॉलेज के छात्र छात्राओं का दल था। जुलूस के ठीक मध्य में दुल्हन की तरह सजी हुई जीप थी, जिस पर हमारी राम सीता की जोड़ी विराजमान थी। पीछे एक खुली कार में माँ जी छोटी दीदी के साथ बैठी हुई थी। यह विजय जुलूस दरअसल माँ जी का ही था। विजय उनकी हुई थी, हमारा तो सिर्फ़ जुलूस निकल रहा था। पिछले छह महीनों में जिन लोगों ने माँ जी की अवज्ञा की थी, आज का जय घोष सुनकर उनके दिल दहल गए होंगे। माँ जी कार के पीछे भीड़ का एक रेला था। बेशुमार लोग थे, आगे पीछे अगल बगल, नीचे दुकानों में, ऊपर छज्जे पर लोग ही लोग थे। पर इस विशाल जन समुद्र से बेखबर मेरी आँखें सुर्ख लाल साड़ी में लिपटी उस मनमोहिनी आकृति पर ही टिकी थी। अर्जुन की तरह मैं केवल उस हंसमुख चेहरे को ही देख रही थी। भीड़ को मछली की तरह चीरती हुई कभी वह नाचने वालों के गोल में पहुंचकर थोड़ा सा थिरक लेती, कभी उन पर पैसे बार कर बैंड मास्टर को पकड़ा देती, कभी हिरनी की सी चपलता से जीप पर चढ़ाती और मुट्ठी भर गुलाल या अंजुरी भर फूल हम पर बरसा देती। खुशी से दमकता उसका चेहरा देखकर प्यार भी आ रहा था, ईर्ष्या भी हो रही थी। उसकी खुशी का राज मुझ तक ही सीमित था, फिर भी मन आशंका में डूबने उतराने लगता। जीत का यह जश्न रात भर चलेगा, सुनीत ने कहा था, इसलिए तो मैंने यह मुहूर्त चुना है। इन लोगों की खुमारी टूटेगी, तब तक मैं बहुत दूर पहुँच जाऊँगी। राजशेखर जी की ही चिंता है। प्रतिशोध की आग कहीं। लेकिन मुझे राजशेखर की जरा भी चिंता नहीं है। पिछले दिनों में उन्हें जितना जाना है, उससे कह सकती हूँ कि वे सुनीत की मजबूरियों को समझेंगे। कम से कम बहन के अपराध का दंड भाई को न देंगे। पर मेरी बगल में बैठा हुआ यह आदमी, क्रोध के क्षणों में क्या आदमी रह पाता है? क्या इसके पास हृदय नाम की कोई चीज़ है? क्या यह सुनीत को क्षमा कर सकेगा? आशंका से मेरा मन सिहर उठा। सुनीत ने मुझे आश्वस्त किया, भाभी, भैया मेरा अनिष्ट कभी नहीं करेंगे, इतने समझदार तो वे हैं। जानते हैं कि मेरा मुँह अगर खुल गया तो उनके लिए बहुत बुरा होगा। फिर भी फिर भी क्या इस बात पर निश्चिंत हुआ जा सकता है? एक मुट्ठी भर गुलाल फिर से हम लोगों पर उछाल कर वह भीड़ में खो गई थी। इस बार उसकी आँखों में एक निराली चमक थी। कहीं यह विदा का संकेत तो नहीं?
बैंड पर इस समय पिल्लो लटके बज रहा था। बैंड पर इस समय पल्लो लटके बज रहा था। लड़के लड़कियाँ अब भांगड़ा छोड़कर घूमर नाचने लगे थे। मैंने बड़े यत्न से अपनी आँखों को नृत्य पर टिकाए रखा था, लेकिन मन उचक उचक कर पीछे भीड़ में किसी को खोज रहा था। शुभास्तु ते पंथानः सुनीत, जहाँ रहो सुखी रहो। वहीं से मुझे असीसती रहना कि मेरी यह शोभा यात्रा शुभ यात्रा बने। आमीन। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे मालती जोशी द्वारा लिखी हुई एक कहानी, शोभा यात्रा। दोस्तों, अगर कहानी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने कमेंट मुझे साझा कीजिएगा। धन्यवाद।